दोस्तों Infinix ने इंडिया के अंदर एक और लैपटॉप लॉन्च कर दिया Inbook X1 neo। तो दोस्तों अभी Inbook X1 आया था, उसके बाद neo आ चुका है ये। इस वीडियो में मैं इसकी unboxing करके आपको बताऊंगा इसके अंदर आपको कैसे फीचर्स मिलते हैं। और दोस्तों अगर आप एक budget laptop लेने की सोच रहे हैं, आपका बजट जो है पच्चीस हज़ार के आसपास है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये आपको पच्चीस हज़ार से भी और कम में मिल जाएगा। और एक लाइक भी दोस्तों ज़रूर कर दीजिए वीडियो को। चलिए दोस्तों बात करें अब सबसे पहले बॉक्स के बारे में। तो बॉक्स आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है, पैकिंग आपको काफ़ी प्रीमियम मिल जाती है। बैक साइड पर आपको ये सारी स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं। बात करें दोस्तों प्राइस के बारे में, तो इसका जो प्राइस है ना दोस्तों, वो बॉक्स पे तो आपको मिलता है अराउंड फोर्टी थाउजेंड का, लेकिन दोस्तों जो इसका प्राइस है वो है अभी ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के आसपास। जनरली आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास मिलता है, पच्चीस हज़ार का। और अभी जो दोस्तों है डिस्काउंट चल रहा है, तो बैंक के ऑफर्स के बाद दोस्तों ये आपको जो है कार्ड के डिस्काउंट के बाद twenty three thousand seven hundred, तेईस हज़ार सात सौ के आसपास मिल जाएगा। तो प्राइसिंग तो दोस्तों इसकी आपको काफ़ी ज़्यादा बेस्ट मिल जाती है। बहुत सारे लोगों का बजट जो है इतना ही होता है। चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं, देखते हैं बॉक्स के कंटेंट्स क्या क्या हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यूज़र मैनुअल मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से, एक साल की आपको वारंटी मिल जाती है। बाकी दोस्तों इसके अलावा देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको और क्या क्या दिया गया है। तो इसके बाद दोस्तों आपको मिल जाती है केबल, चार्जिंग केबल दी गई है दोस्तों type C to type C, तो दोनों तरफ टाइप सी पोर्ट आपको मिल जाता है। और केबल की जो दोस्तों क्वालिटी है वो बहुत ही कमाल की आपको मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों लास्ट में आपको रखा हुआ मिल जाता है ये ब्लैक कलर में चार्जर। बिल्ड क्वालिटी इस चार्जर की आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई है। और दोस्तों ये 45 वॉट का चार्जर है, तो 45 वॉट का चार्जर आपको दिया गया है कुछ इस तरीके के लुक में। तो चार्जर आपको काफ़ी ज़्यादा सही मिल जाता है दोस्तों। इसके साथ तकरीबन डेढ़ घंटे के आसपास टाइम लगेगा इसको फुल चार्ज होने में। तो चार्जिंग स्पीड आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है दोस्तों। इसके साथ बॉक्स के अंदर जो आपको कंटेंट्स दिए गए हैं, चार्जिंग केबल और चार्जर, दोनों की ही बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। तो बिल्ड क्वालिटी को लेकर इन दोनों की आपको दिक्कत नहीं होगी। चलिए अब दोस्तों अनरैप कर लेते हैं लैपटॉप को, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों डिज़ाइन जो है इसका कुछ इस तरीके से आपको मिल जाता है, जैसे पहले लॉन्च हुआ था दोस्तों उसी तरीके का पैटर्न है। यहाँ पर आपको Infinix की ब्रांडिंग दी गई है दोस्तों, मेटल क्वालिटी इसके अंदर आपको दी गई है, तो बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। एक साइड से आपको मैट फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है। बाकी दोस्तों इस पर स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। डिज़ाइन की जो क्वालिटी है दोस्तों वो आपको काफ़ी ज़्यादा कमाल की मिल जाती है। लेफ्ट साइड पर ये सारे पोर्ट्स दिए गए हैं, अभी चेकआउट करेंगे इनको। और दोस्तों राइट साइड पर भी कुछ इस तरीके से आपको पोर्ट्स मिल जाते हैं। दोस्तों ये लैपटॉप आपको काफ़ी ज़्यादा स्लिम मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा पतला है, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बैकलिट कीबोर्ड दिया गया है इसके अंदर। बटन्स की जो क्वालिटी है दोस्तों, कीपैड्स की क्वालिटी वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। डिज़ाइन भी काफ़ी ज़्यादा सही है। ट्रैक पैड भी आपको काफ़ी बड़ा और काफ़ी अच्छा मिल जाता है। इसका जो रिस्पॉन्स है दोस्तों वो भी आपको काफ़ी बढ़िया दिया गया है। इसी के साथ दोस्तों पैटर्न आप देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से आपको इसका कलर शेड मिल जाता है अंदर से और बाहर की साइड से दोस्तों। ऊपर की तरफ राइट साइड पर पावर का बटन दिया गया है। इसके अंदर दोस्तों आपको Intel Celeron N fifty one hundred processor दिया गया है। अब दोस्तों अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, जैसे दोस्तों आपको एंटरटेनमेंट पर्पज़ से लैपटॉप लेना है, आपको यूट्यूब वगैरह देखना है, इसी के साथ दोस्तों मल्टीमीडिया, तो दोस्तों इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। फ्रंट कैमरा इसके अंदर आपको मिल जाता है दोस्तों, एच डी वेब।
कैम दिया गया है डुअल फ्लैश लाइट के साथ। तो दोस्तों डुअल फ्लैश लाइट भी मिल जाती है, ये चीज़ भी बहुत बढ़िया है। कंप्लीट डिज़ाइन आप इसका देख सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर आपको एट जी बी रैम मिल जाती है और टू फिफ्टी सिक्स जी बी की दोस्तों एस एस डी दी गई है। तो आठ जी बी रैम है दोस्तों। इसी के साथ दोस्तों छप्पन जी बी की स्टोरेज इसके अंदर आपको मिल जाती है। वाईफाई फाइव दिया गया है, ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट वन मिल जाता है। दोस्तों इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले साइज़ मिलता है वो भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है, फोर्टीन इंचेस का। और डिस्प्ले की जो दोस्तों क्वालिटी है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई है। कलर्स वगैरह आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं। प्राइस पॉइंट को देखते हुए दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा कमाल की मिल जाती है। थ्री हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है, सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है दोस्तों डिस्प्ले के अंदर। और इसी के साथ दोस्तों डिस्प्ले के अंदर आपको जो एजिस बेजल्स मिलते हैं वो भी आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं, तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर और साइज़ को लेकर। ये चीज़ आपको इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। इसी के साथ दोस्तों काफ़ी स्लिम भी है। इसका जो दोस्तों वेट है लैपटॉप का वो आपको मिलता है one point two five K G के आसपास, तो तकरीबन सवा किलो इसका वेट है। तो काफ़ी ज़्यादा आपको लाइट वेट मिल जाता है, इसको कैरी करना आपके लिए काफ़ी आसान रहेगा। इसी के साथ दोस्तों जो है इसका डिज़ाइन भी मुझे पर्सनली काफ़ी बढ़िया लगा, क्वालिटी में भी, और दोस्तों लुक वाइज भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। स्लिम होने की वजह से और ज़्यादा एक्सपीरियंस जो है बढ़िया हो जाता है। फिफ्टी वॉट आवर की इसके अंदर आपको बैटरी मिल जाती है, तो दोस्तों आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं पाँच छः घंटे का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। लेफ्ट साइड पर दोस्तों एच डी एम आई पोर्ट मिल जाता है, यू एस बी पोर्ट दिया गया है और एक टाइप सी पोर्ट मिल जाता है चार्जिंग के लिए। इसी के साथ दोस्तों राइट साइड से आप देखेंगे तो इस तरफ आपको दूसरा यू एस बी पोर्ट दिया गया है, हेडफोन जैक मिल जाता है और एक टाइप सी पोर्ट और दिया गया है इस तरफ डेटा ट्रांसफ़र के लिए, और एक मेमोरी कार्ड का भी पोर्ट मिल जाता है। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। दोस्तों इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी वो है इसका प्राइस twenty three thousand seven hundred के आसपास अभी जो है ये मिल रहा है काफ़ी डिस्काउंट्स के बाद। तो दोस्तों ये चीज़ जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, इसका प्राइस काफ़ी कम है, बहुत सारे लोगों का बजट इतना ही होता है। बैक साइड से दोस्तों आप देख सकते हैं इसका पैटर्न कुछ इस तरीके से है, फ्लिपकार्ट यूनिक लिखा हुआ मिल जाता है नीचे की तरफ। तो दोस्तों ओवरऑल मुझे ये लैपटॉप काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। अगर आप अपने डे टू डे यूज़ के लिए, ऐसे ही नॉर्मल यूज़ के लिए जो है लैपटॉप लेने की सोच रहे हैं तो दोस्तों आप इसको कंसिडर कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा आपके लिए बढ़िया रहेगा। बाकी अगर आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ करना है लैपटॉप के अंदर, गेमिंग वगैरह बहुत ज़्यादा करनी है, मल्टीटास्किंग बहुत ही ज़्यादा करनी है, काम वगैरह बहुत ज़्यादा करना है, तो दोस्तों आप दूसरे लैपटॉप भी ट्राई कर सकते हैं Infinix के। बाकी दोस्तों नॉर्मल यूज़ के हिसाब से एंट्री लेवल पर ये लैपटॉप आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। थोड़ा बहुत नेट शेट चला लिया दोस्तों, यूट्यूब वगैरह देख ली, इसी के साथ दोस्तों और दूसरी एप्लीकेशंस नॉर्मल यूज़ के हिसाब से काफ़ी सही रहेगा। डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है दोस्तों, बिल्ड क्वालिटी भी आपको अच्छी मिल जाती है। मुझे पर्सनली ये काफ़ी अच्छा लगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके दोस्तों आपको ये लैपटॉप कैसा लगा कैसा नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी दोस्तों जनरली वैसे इसका प्राइस जो है बिना डिस्काउंट्स के भी पच्चीस हज़ार के आसपास ही रहता है। तो दोस्तों ये चीज़ काफ़ी बढ़िया, इसका प्राइस जो है आपको काफ़ी कम मिल जाता है, आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। स्क्रैचेस वगैरह भी एकदम नहीं आ रहे दोस्तों, क्वालिटी आपको डिज़ाइन की काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो दोस्तों आपको ये कैसा लगा कमेंट कर दिएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर कर दिएगा व्हाट्सएप और फेसबुक पर। जो भी आपके फ्रेंड्स वगैरह लैपटॉप खरीदने की सोच रहे हैं, बजट जिनका कम है, तो उनके साथ एक बार शेयर ज़रूर कर दिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।